नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. आज का जो Cubase का चैप्टर है आ, हम लोग देखेंगे आ, जो चेंजेस किया है फेड्स और क्रॉस फेड्स का अंदर जो चेंजेस किया है, शायद बहुत सारा लोगों को लगता है और कुछ कुछ लोगों को नहीं भी लगता है, ये भी हो सकता है। मगर क्रॉस फेड और फेड्स और उसका क्या चेंजेस आया है Cubase 12 में, वो थोड़ा सा आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो देखिए, वीडियो चालू करने का पहले कुछ चीज़ हम बोलना चाहते हैं। जैसे कि हम थोड़ा सा इधर लिख देते हैं नोटपैड में, जैसे अगर आप लोग वेव्स वेव्स जो प्लगइन होता है, ठीक है, बहुत सारा वर्जन होता है, नाइन होता है, टेन होता है, इलेवन होता है, ट्वेल्व होता है और लास्ट लास्टली थर्टीन निकल निकल गया है। तो ये ये जो पांच अलग-अलग टाइप का है, इसका पर्टिकुलर बहुत सारा लोग हमको क्वेश्चन किया है, जैसे कि हमारा कंप्यूटर में चलेगा कि नहीं चलेगा। तो इसका बारे में हम थोड़ा जानकारी देते हैं। जैसे कि आप लोगों का कंप्यूटर में चलेगा, depend upon your CPU, depend upon your RAM, random access memory that is RAM, और आपका मशीन का स्ट्रेंथ क्या है उसका ऊपर डिपेंड करता है। तो फिलहाल तो हम लोग पुराना जो वेव्स का बारे में, जैसे कि Cubase फाइव और टेन का बारे में हम लोग देखा था, नाइन तक इंस्टॉल होता था, ठीक है, नाइन इंस्टॉल हो जाता है। नाइन का भी बहुत सारा अलग-अलग वर्जन होता है, जैसे कि nine point two three, nine point nine two, इस टाइप का कुछ अलग-अलग होता है। तो शुरू का जो वर्जन होता है वो चलेगा, Cubase फाइव में चलेगा, Nuendo फोर में भी चलेगा, Nuendo फोर में भी चलेगा। अगर आपका मशीन, आपका पीसी मिनिमम रिक्वायरमेंट जो होना था, होना चाहिए वो I three होना चाहिए। I three में अच्छा चलेगा, क्योंकि क्या है, I three अगर होगा, आ, कोई भी जनरेशन का हो सकता है, जैसे कि fourth generation, fifth generation, six generation, seven, eight, कोई भी जितना जनरेशन बढ़ेगा उसका हिसाब से स्मूथ होता जाएगा। एक नंबर, और minimum eight G B RAM requirement है, क्योंकि फोर जी बी में चलेगा ऐसा बात नहीं है, मगर आप कोई भी अगर डालोगे वेव्स का कोई कंटेंट, मतलब कोई effects प्लगइन अगर डालोगे तो उसमें क्या हो सकता है, आपका थोड़ा सा लेटेंसी बढ़ सकता है। क्योंकि एक क्वेश्चन किया है एक बंदा ने, जैसे कि सर लेटेंसी होता किस लिए है? लेटेंसी होता इसलिए ही है, जो एक्सटर्नल प्लगइन्स हम लोग यूज़ करते हैं, जैसे कि Nuendo छोड़ के बाकी जितना सारा प्लगइन्स हो, होता है वो सब एक्सटर्नल होता है। तो हम लोगों का जो साउंड कार्ड है वो साउंड कार्ड प्रोसेस खुद नहीं करते हैं, नॉर्मली वो साउंड कार्ड से थ्रू होता है। कुछ कुछ साउंड कार्ड है जो प्रोसेस उसका अंदर ही होता है, साउंड कार्ड का अंदर होता है, तो पूरा लोड आपका कंप्यूटर के ऊपर जा रहा है। तो इसीलिए क्या होता है, कभी-कभी जब कंप्यूटर बहुत ही बिजी हो जाता है तब लेटेंसी प्रॉब्लम आ सकता है। लेटेंसी का हिसाब से आपका लग, लगेगा जैसे कि हमारा गाना थोड़ा Music का साथ नहीं चल रहा है, थोड़ा सा ten milli second, five milli second, twenty milli second का बाद बाद चल रहा है। तो इसीलिए पहले पहले Cubase में जो था लेटेंसी हम लोग मेजरमेंट कर नहीं पाता था। तो अभी जो ट्वेल्व जो निकल गया है, टेन बोलिए, इलेवन बोलिए, सभी में आप लोग लेटेंसी आइडेंटिफाई कर सकता हो, जैसे कि कितना मिली सेकेंड का लेटेंसी हो रहा है, वो पर्टिकुलर ट्रैक से वो लेटेंसी को डिले टाइम से माइनस कर देना है, तब वो ठीक हो जाएगा। ठीक है, वैसे तो वो प्लगइन आपको चलाना है, अगर नहीं चलाना है तो ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कांस्टेंट डिले कंपनसेशन लगा दो, वो चला जाएगा प्लगइन, उसका कोई लेटेंसी का असर नहीं पड़ेगा। अभी आ, आ जाता है टेन इलेवन ट्वेल्व थर्टीन, ये वाला जो है इसका मिनिमम रिक्वायरमेंट हम बोल दे रहे हैं। ये Cubase का सिक्सटी, ये Cubase फाइव जो होता है ना थर्टी टू बिट का प्लगइन होता है, मतलब थर्टी टू बिट का प्लगइन नहीं है, आ, ये एक्चुअली थर्टी टू बिट का डॉ होता है, डी ए डब्ल्यू डॉ होता है। ठीक है, थर्टी टू बिट में maximum uses of RAM four G B होता है, उसका बा उसका ज़्यादा यूज़ नहीं होता है। जितना सारा थर्टी टू बिट्स का software है, अगर आप एक सौ अट्ठाईस जी बी अगर रैम लगाओगे फिर भी फोर जी बी यूज़ हो पाएगा। ठीक है, अगर सिक्सटी फोर बिट में चला जाओगे तो आप लोगों को Cubase का नहीं तो Nuendo का, Nuendo का आइदर टेन नहीं तो इलेवन नहीं तो ट्वेल्व कोई भी यूज़ करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये हो गया। इसमें आप लोग ये टेन टू थर्टीन वेव्स का सब कुछ इंस्टॉल कर सकते हो। टेन टू थर्टीन ये हम लिख देते हैं वेव्स, टेन टू थर्टीन यूज़ कर सकते हो। ठीक है, तो इसका हिसाब से चलता है। और रैम रिक्वायरमेंट, अगर आप लोग मशीन अपग्रेड कर ही रहे हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मतलब मशीन जब अपग्रेड कर रहा है तो लेटेस्ट वाला प्रोसेसर लेने का कोशिश करो, जैसे कि आई फाइव टेन जनरेशन का ले सकते हो, आई सेवन का ले सकते हो, जिसका जा जो कैपेसिटी है उसका हिसाब से हम बोल रहे हैं। तो इसमें सिक्सटीन जी बी रैम लगा लो एकदम D D R four, D D R four वाला रैम, तो इसका बास स्पीड भी ज़्यादा होता है और इसका परफॉर्मेंस भी ज़्यादा होता है। और एस एस डी लगाना मत भूलना, क्योंकि एस एस डी होना ज़रूरी है। सिस्टम अगर एस एस डी में रहेगा तो आपका मशीन अच्छा चलेगा। ये हो गया। आ, हमको लगता है आप लोगों का कन्फ्यूजन दूर हो गया है, तो इसको मिनिमाइज़ कर देता। अभी आ जाते हैं जो नया जो किया है Cubase में, जैसे कि हम लोग पहले पहले करता था fade in fade out का बारे में थोड़ा सा कुछ बोल देते हैं। उससे पहले हम एक आ, और, और एक चेंजेस लिया, लाया गया है, जैसे कि ये जो ये जो फाइल है, जैसे कि इसको अगर हम लोग डबल क्लिक करें, नहीं तो इसमें अगर हम लोग मेलोडाइन से खोले तो हम लोगों को एक्सटेंशन में जाना पड़ता था, मेलोडाइन क्लिक करना, वो करने से मेलोडाइन खुल जाता, नी, नीचे में खुल जाएगा। तो फिर दोबारा दूसरा कोई फाइल को अगर हम लोग सिलेक्ट करें तो उधर से फिर दोबारा हम लोगों को इसको मेलोडाइन का अंदर देना पड़ता था। तो अभी इसमें ऐसा नहीं होगा। अभी इसमें अगर मेलोडाइन में अगर जाओगे तो नॉर्मली मेलोडाइन ऑटोमेटिकली आ जाएगा, क्योंकि सेम फाइल है, ये सेम फाइल है, कॉपी किया है इसलिए नहीं दिखा रहा है, एक फाइल में ही दिखा रहा है। तो इसको भी मेलोडाइन का अंदर ले आ सकते हो, इसको भी मेलोडाइन का अंदर, मतलब जो फाइल आप सिलेक्ट करोगे उसमें वो मेलोडाइन का अंदर आ जाएगा, एकदम स्मूथली आप लोग काम कर सकते हो। हम दूसरा प्रोजेक्ट में दिखा देंगे, क्योंकि हम जस्ट इसको डबल किया है, मतलब ट्रिपल किया है, इसको डुप्लीकेट बनाया है, तो जस्ट समझाने के लिए बनाया है। तो ये एक नया फीचर्स है, एक्सटेंशन का अंदर पड़ता है, ये ऑडियो का अंदर जाना पड़ता है और एक्सटेंशन का अंदर मेलोडाइन को इनेबल करना पड़ता है। मेक्स एक्सटेंशन परमानेंट, इसको परमानेंट भी कर सकते हो। इसको परमानेंट करके आप लोग श्योर कर दोगे तो नेक्स्ट टाइम आप लोगों को मेलोडाइन करने का ज़रूरत नहीं, ऑलरेडी मेलोडाइन हो चुका है, ठीक है। तो ये भी नया एक फीचर्स दिया है। तो फिलहाल तो इसमें आ जाता है जैसे कि fade in fade out कैसे काम में लगता है वो थोड़ा सा हम लोग हम लोग क्या करते हैं नॉर्मली जो चालू का होता है, जैसे शुरू में हम लोग fade in कर देते हैं, बहुत सारा जगह आप लोग देखा शायद देखोगे, जैसे कि हम लोग थोड़ा सा ऐसा fade in कर देते हैं, ठीक है। तो fade in का अंदर जब हम लोग इसको बढ़ाते हैं क्या होता जा होता है, सभी के ऊपर असर पड़ता है। तो इसमें क्या किया है, जैसे कि हम लोग थोड़ा सा इसको थोड़ा सा fade in ऐसा करें, जैसे इसको थोड़ा सा कम कर देते हैं, इसको ऐसा कर देते हैं, इसको fade in करता है, ठीक है, इसको ऐसा कर दिया। अभी आ, हम लोग इधर से थोड़ा इसको वैल्यू को चेंज कर सकते हैं ये fade in का ऑप्शन से, तो इसको कंट्रोल प्रेस करके करना पड़ेगा। तो ये कंट्रोल प्रेस करके हम लोग जब करते हैं, मैक का command command N command N करना पड़ता है, मतलब नॉच बोलते हैं इसको, नॉच, नॉच फेडिंग। तो इसको नॉच करके भी हम लोग कर सकते हैं। छोटा सा जगह हम लोग fade in, मतलब एकदम कार उठेगा वो जगह सा छोटा सा जगह, उसका एरिया उतना बड़ा नहीं होगा। कंट्रोल एन इधर से मारने से दिक्कत होगा तो हम लोग इधर चला जाते हैं, की कमांड में चल चला जाता है। तो इसको fade in, fade in को अगर एंटर मारे तो देखो इसमें एक fade in होता है, fade in fade out, और इसका पिच है नॉर्मलाइज्ड। अच्छा नॉच का, नॉच का हम एक बार देख लेते हैं, एक मिनट। तो इसके बारे में जो हम लोग पहले पहले करता था, जैसे कि इसको थोड़ा सा कंट्रोल प्रेस करके हम जो बोल रहे हैं, बेसिकली हम लोग ऐसा तो कर ही कर ही सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मगर ये जो पर्टिकुलरली जगह, मान लीजिए हम लोग इस, इस इतना दूर तक हम लोग इसको fade in किया है, ठीक है, fade in किया है, तो इसका जो कंटेंट है, इसको कंटेंट को थोड़ा सा और भी, मतलब ये छोटा सा जगह का कंटेंट को आ, हम लोग मॉडिफाइड की इसको इनेबल करके काम काम कर सकते हैं। तो basically by default modified keys जो रहता है, कंट्रोल और ऑल्ट प्रेस करके इसका आइकन थोड़ा चेंज हो जाएगा, थोड़ा ये हम लोग कर सकते हैं। मॉडिफाइड कीज़ को लेके हम लोग इसको थोड़ा सा पर्टिकुलर जो जोन है वो जोन का लेवलिंग को थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं। लेवलिंग मतलब क्या है, fade in जब होगा और fade out जब होगा, ठीक है। सेकंड पॉइंट जो है, हम लोग इसका क्रॉस फेड के बारे में आ रहा है, जैसे कि कोई अगर क्रॉस हो रहा है, इसका साथ इसका क्रॉस हो रहा है, तो अभी इसको एक्सप्रेस करने से क्रॉस होता है, इसको डबल क्लिक करोगे तो इसमें बहुत सारे चेंजेस हो गया है। जैसे कि इसका टाइमिंग चेंज कर सकते हो, इसको ऐसा ऐसा कर सकते हो, जैसे कि पुराना जो Nuendo में जो होता है तो Cubase में दे दिया गया है। इसका लेंथ, इसका ओवरलैप, इसका वॉल्यूम, इसका नॉच, नॉच का बारे में हम आ रहे हैं तो नॉच में क्या चेंजेस लाया गया है तो वो भी थोड़ा बता देता है। तो ये हो गया क्रॉस फेड। आप लोगों को एकदम सही तरीके से क्रॉस फेड करने का एकदम जो जगह दिया दिया गया है तो इसमें बहुत अच्छा से आप लोग क्रॉस फेड कर सकते हो। और आ, हम लोग इसको थोड़ा सा अंडू कर देते हैं, अंडू कर दिया, हाँ ठीक है। अभी हम लोग आ रहा है क्या, जैसे कि लेंथ को लेकर, तो हम लोग क्या करते हैं, मान लीजिए कोई एक प्रोजेक्ट हम लोग कर रहे हैं, कोई प्रोजेक्ट कर रहा है, प्रोजेक्ट के हिसाब से एक एक लेंथ का, जैसे कि हम लोग कुछ किक लगाया है, कुछ परकशन लगाया है, तो हम लोग क्या करते हैं, इसका इसका जो टाइमिंग है हम लोग ग्रिड में चला जाता है, ग्रिड में करते हैं, नहीं तो इसको क्वांटाइज में करते हैं, बार में करते हैं, जैसे कि अगर थ्री नहीं तो टू नहीं तो फोर नहीं तो फाइव, ऐसा ऐसा करके करते हैं। अगर बीट में करते हैं तो क्या होगा, तो बीट में करते हैं पर्टिकुलर बीट का वाइज चलेगा जो हम लोगों का टाइम सिग्नेचर है, जैसे कि four by four time signature इसमें बीट का हिसाब से चलेगा। और क्वांटाइज अगर करेंगे तो क्या होगा, क्वांटाइज का हिसाब से अगर हम लोग जाएंगे तो वन बाई सिक्सटीन, मतलब सिक्सटीन जगह में हम लोग ले जा सकते हैं। उससे भी बढ़िया कर सकते हैं, जैसे कि वन ट्वेंटी एट तक हम लोग कर सकते हैं। तो ये भी डॉटेड है, ट्रिपलेट, ट्रिपलेट है, इसे तो पहले था, मगर इसमें जो दिया गया है जैसे कि नॉच का हिसाब से, नॉच का, नॉच का मतलब क्या है, मान लो एक सेकेंड, पर्टिकुलर एक सेकेंड नहीं, एक मिली सेकेंड, एक मिली सेकेंड का हिसाब से अगर आप लोग वन बाई सिक्सटीन जो काउंटिंग होता है, जैसे कि वन बाई सिक्सटीन जो क्वांटाइजेशन होता है, तो वो एक सेकेंड से थोड़ा सा ज़्यादा है, उससे भी कम हम, हम लोगों को अगर लगेगा, तो उसमें हम लोग क्या कर, कर सकते हैं, ये जो नॉच है, नॉच को हम लोग एनेबल करके रखेंगे। तो नॉच सेटिंग हम लोग कैसे करेंगे, पहले तो नॉच कैसे ले आना पड़ेगा वो हम दिखा देते हैं। जैसे कि इसमें अगर क्लिक करोगे तो सॉरी, इसमें अगर क्लिक करोगे नहीं तो इसमें अगर क्लिक करोगे तो इसमें आपको नॉच का हिसाब से नॉच दिखाई देगा। जैसे कि क्या क्या इधर इनेबल है और क्या क्या डिसेबल है। जैसे कि हम इसको नॉच को इनेबल किया है तो इसीलिए नॉच आ रहा है, ये जो नॉच को इनेबल किया है तो इसीलिए इधर नॉच आ रहा है। तो नॉच का मीनिंग क्या है, नॉच का अगर क्लिक करेंगे तो लिंक टू ग्रिड, मतलब ग्रिड का साथ लिंक हो सकता है, जो हम लोग ग्रिड किया है इसका हिसाब से नॉच लिंक हो जाएगा, ठीक है। और ये भी कर सकते हैं one milli second, ten milli second, hundred milli second और थाउजेंड मिली सेकेंड का हिसाब से भी हम लोग कर सकते हैं। मतलब हम लोग प्रोजेक्ट कर रहे हैं आ, इसमें बारह बीट्स में प्रोजेक्ट कर रहे हैं, मतलब ठीक है, इसमें बारह बीट्स में प्रोजेक्ट कर रहे हैं, मगर इसको हम लोग प्लस माइनस करके नॉच वैल्यू को थोड़ा सा इसको थोड़ा चेंज करके अगर हम लोग नॉच को क्लिक करेंगे तो इसमें इसमें सिंगल क्लिक करोगे तो नॉच चला आएगा। इसको अगर ऐसा ऐसा करके वन सेकेंड तक हम लोग इसको चेंज कर सकते हैं, वन सेकेंड वन सेकेंड करके भी ले सकता है।
तो इसका हिसाब से भी हम लोग पर्टिकुलर जगह से, जो जगह से, जैसे कि एंड में एक पिकअप उठ रहा है, एंड में एक कुछ चल रहा है, जो पर्टिकुलर वैल्यू से एडजस्ट नहीं हो रहा है, जो क्वांटाइज के हिसाब से एडजस्ट नहीं हो रहा है, वो वैल्यू को भी हम लोग चेंज कर सकते हैं। तो ये बहुत ही बढ़िया दिया दिया गया है। जैसे कि इसका भी एक की कमेंट डाल लेना कोई दिक्कत नहीं है। कंट्रोल लेफ्ट, कंट्रोल लेफ्ट मतलब कंट्रोल प्रेस करके अगर लेफ्ट एरो करोगे तो नॉच ए होगा और राइट एरो करोगे तो नॉच राइट में जाएगा, ठीक है। और इसका ऊपर का जो ऑप्शंस है ये नॉच स्टार्ट लेफ्ट और स्टार्ट राइट इसका हिसाब से जाता है। मगर ये जो फाइन ट्यूनिंग करने के लिए, फाइन ट्यूनिंग <laughs> नहीं बोलेंगे एक्चुअली, फाइन पोजीशनिंग करने के लिए आप लोगों को नॉच वैल्यू का यूज़ करना पड़ेगा। आ, बहुत अच्छा से आप लोग इसको कर सकते हो, ऐसा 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 करके आ, बहुत अच्छा से कर सकते हो। तो ये आ, बहुत ही बढ़िया एक चीज़ दे दिया गया है। और भी आगे बहुत सारा नया कुछ चीज़ दिया है, एक एक करके देंगे, एक एक करके हर पर डे एक एक करके वीडियो देंगे। जैसे कि Cubase 12 में आप पूरा एकदम रेडी हो जाओ। और एक बड़ा वाला बात जो है, Cubase 12 जो लोग क्रैक वर्जन यूज़ करते हो, जो लोग क्रैक वर्जन यूज़ करते हो, बहुत ही कम आप लोगों को हैंग करने में मिलेगा, बहुत ही कम, मतलब हैंग करेगा ही नहीं, इस टाइप का होता है, इस टाइप का हो जाएगा। मतलब 11 में जो काम किया है, 10.5 में जो काम किया है, उससे काफ़ी बढ़िया और काफ़ी स्टेबल 12 किया है, जो क्रैक वर्जन के बारे में बोल रहा है। तो चलो यूज़ करते हो। तो थैंक यू दोस्तों, thank you for watching this video. हम एक एक करके देते जाएंगे और बहुत सारा कमेंट जो दिया गया है उसका बेसिस में हम एक बार एकदम कंट्रोल एक साथ बोल दिया है कि कोई आ, कुछ लोगों को क्लिक नहीं आ रहा है, कुछ लोगों को क्लिक आने के लिए आप लोगों को फिर से दोबारा बोल दे रहा है, आपका जो ऑडियो कनेक्शन है, ऑडियो कनेक्शन के अंदर कंट्रोल रूम में ही आप मॉनिटर को सेट करके रखो, आउटपुट में कुछ देना नहीं पड़ेगा। और इधर से चला जाओ कंट्रोल रूम जो को जगह जो है इसमें इसको इनेबल करो और डिसेबल करो, तब आप लोगों का क्लिक सुनाई देगा। नहीं तो इसको इनेबल करके इसको इनेबल करो, क्लिक सुनाई देगा, क्लिक सुनाई देगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो कंट्रोल रूम से पूरा को कंट्रोल करो। ये जो आउटपुट वाला जो है ना, इसको इसको अभी मत करो, मतलब इसको नॉट कनेक्टेड ही रहने दो। और इनपुट जो है आपका जो इंडिविजुअल इनपुट होता है इसमें तो चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और बात हो रहा है क्या 11 का प्रोजेक्ट 12 में खोलेगा कि नहीं खोलेगा, इसका भी एक बड़ा वाला बात जो है 100% खुलेगा। और सेकंड जो बात होता है, जो एग्जिस्टिंग आपका आप लोगों का जो effects प्लगइन है ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, जो 11 में चल रहा है, 10.5 में चल रहा है, वो भी सब चलेगा इसमें, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। मतलब कंप्लीटली ऐसा बात नहीं है कोई भी बड़ा वाला एक कंपनी कोई भी एक सॉफ्टवेयर लॉन्च करेगा पुराना वर्जन नहीं चलेगा, ऐसा नहीं होता है। चलेगा, सब कुछ चलेगा, ठीक से ही चलेगा। और थैंक यू दोस्तों, thank you for watching this video. जो नंबर आप लोगों को दिख, दिख रहा है उसमें सीखने के लिए आप लोग हम हम हमारा साथ जुड़ सकते हैं, मतलब व्हाट्सअप कर सकते हो, प्लीज़ कॉल मत करना, व्हाट्सअप करो, हम आपको पूरा डिटेल्स बोल देंगे। और उसका किसी का अगर वीडियो भी बनाना है तो वो भी आ, हमको व्हाट्सअप करके बोलना, एग्जैक्टली कंटेंट जो हमको मतलब दिया जाएगा तो कंटेंट क्लियर होना चाहिए, जैसे कि आप एक्चुअली चाहते क्या हो ये क्लियर होना चाहिए, उसका ऊपर हम वीडियो देंगे। और इसमें बहुत सारा कुछ effects प्लगइन जो अपना खुद स्टॉक प्लगइन दिया हुआ है, अभी बहुत सारा कुछ बाकी है। Thank you दोस्तों, thank you for watching this video. और जिसके लिए हम वीडियो बनाएंगे वो ऑब्वियसली चार्जेबल होगा, कंसल्टेंसी चार्जेस लगेगा, हम बना देंगे वीडियो। Thank you.